नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे चैनल report Panda में। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे post office MIS scheme, जिसका नाम है post office monthly income scheme 2024 के बारे में जानेंगे। और दोस्तों इसके साथ हम लोग जानेंगे इस वीडियो में post office monthly income scheme में अगर कोई व्यक्ति 9,250 रुपया हर महीने पाने के लिए उस व्यक्ति को कितना पैसा जमा करना पड़ेगा लमसम। और दोस्तों साथ में जानेंगे features of post office MIS scheme, मतलब और क्या-क्या इसके फीचर्स हैं, जैसे कि deposit amount limit for MIS scheme में क्या है, latest post office MIS scheme interest rate क्या चल रहा है अभी, post office MIS scheme tax benefit and TDS के बारे में जानेंगे। और दोस्तों जानेंगे how to open MIS scheme in post office. Open करते समय हमको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या जमा करना पड़ेगा, documents required for MIS scheme in post office. जी हाँ दोस्तों, ये सारे सवालों का जवाब आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल report Panda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूँ। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पोस्ट ऑफिस की monthly income scheme यह स्कीम उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जिन्हें रेगुलर इनकम नहीं होती है, लेकिन उनके पास एक लमसम पैसा है, तो इस स्कीम के जरिए वो रेगुलर इनकम का मतलब इंतजाम कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि इस स्कीम में आपकी मूल रकम यानी प्रिंसिपल, जो भी आप लमसम आप उसमें जमा करेंगे एज ए प्रिंसिपल आपका ज्यों का त्यों रहेगा। प्रिंसिपल के ऊपर आपको मंथली एज ए इंटरेस्ट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, एज लिमिट, तो दोस्तों कोई भी एज लिमिट नहीं रखी गई है, बच्चा से लेकर बूढ़ा तक कोई भी व्यक्ति MIS scheme post office में खाता खोल सकता है। मिनिमम डिपॉजिट अमाउंट दोस्तों आप हज़ार रुपये से आप इसमें स्टार्ट कर सकते हैं। वही maximum deposit amount nine lakhs as a single account, यानी दोस्तों एक सिंगल व्यक्ति post office MIS scheme में अधिकतम 9 लाख रुपए तक निवेश कर सकता है। वहीं अगर कोई व्यक्ति post office MIS scheme में जॉइंट अकाउंट खोलना चाहता है अपनी पत्नी या बच्चों के साथ, तो एज ए मैक्सिमम 15 लाख रुपए तक निवेश कर सकते हैं, 15 lakh rupees, yes, as a maximum amount deposit amount. या सिंगल अकाउंट को बाद में भी आप जॉइंट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आप इनिशियली आप सिंगल से आप स्टार्ट किए हैं तो बाद में आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं जॉइंट में। मैच्योरिटी पीरियड इस स्कीम का 5 इयर्स का है। दोस्तों आप जान लेते हैं प्री मैच्योर क्लोजर, अगर आपको मैच्योरिटी से पहले अगर आपको क्लोज करना है तो उसका क्या कंडीशन। तो दोस्तों डाकघर मासिका योजना में समय से पहले पैसा निकालने पर नुकसान आपको हो सकता है। वो नुकसान क्या है कि एक साल के अंदर अगर आप जमा पैसे वापस लेते हैं तो आपको इस पर कोई भी रिटर्न नहीं मिलेगा। एक साल के बाद अगर आप पैसे निकालते हैं लेकिन 3 साल से पहले पैसे निकालने पर आपको 2% पेनाल्टी देना पड़ेगा। अगर आप 3 साल के बाद जमा कर जमा वापस लेने पर आपको 1% का आपको प्री क्लोजर चार्ज आपको एज ए पेनाल्टी आपको कट होगा। दोस्तों आप जानते हैं कि नॉमिनेशन फैसिलिटी तो दोस्तों अवेलेबल है, आप किसी को भी ऐड कर सकते हैं एज ए नॉमिनी। दोस्तों post office MIS account transfer facility तो अवेलेबल है, यानी कि आप MIS account को ट्रांसफ़र कर सकते हैं इजीली।
जैसे कि आपका एक शहर से दूसरे शहर में ट्रांसफ़र हो गया हो तो दूसरे शहर में आपका MIS account transfer हो जाएगा। इसके लिए आपको कोई आपको चार्ज नहीं देना पड़ेगा, जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा MIS account. दोस्तों अब जाना थे TDS and tax benefit के बारे में। तो दोस्तों इसमें कोई Tax benefit नहीं है अंडर सेक्शन एटी सी के अंतर्गत। TDS is applicable on interest earn. अगर आपका एज ए सिंगल फाइनेंशियल अगर आपका फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा इंटरेस्ट बन रहा है तो आपको TDS अप्लीकेबल होगा। दोस्तों अब जान लेते हैं कि latest post office MIS scheme interest rate 2024 में क्या चल रहा है। दोस्तों अभी जो लेटेस्ट करंट चल रहा है seven point four zero percent per annum payable monthly, जो कि अदर बैंकों के एफडी के interest rate से ज़्यादा है। दोस्तों अब हम लोग जानेंगे रिटर्न के बारे में। तो मैं आपको कैलकुलेटर से कैलकुलेटर बता देता हूँ कि अगर कोई भी व्यक्ति एज लमसम अमाउंट नौ लाख रुपया जमा करता है तो एनुअल इंटरेस्ट 7.4% के हिसाब से उस व्यक्ति को पाँच साल तक मंथली इनकम पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपया उसको मिलेगा। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति पंद्रह लाख रुपया जमा करता है एज ए लमसम अमाउंट तो पाँच साल तक उस व्यक्ति को 7.4% के रेट के हिसाब से मंथली इनकम मिलेगा नौ हज़ार दो सौ पचास रुपया। तो दोस्तों आप जान लेते हैं कि how to open post office MIS account. तो दोस्तों to open MIS account in post office आपको just visit to nearest any post office branch, वहाँ पे जाकर आपको MIS account का एक फॉर्म लेना होगा। फॉर्म फिल करके आपको डॉक्यूमेंट्स में आपको normal K Y C, I D proof, PAN card and address proof and one photo and bank account detail आपको देना पड़ेगा। उसके बाद आपका MIS account open हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच जरूर शेयर करें और कुछ डाउट है तो आप नीचे कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं। और दोस्तों मेरे चैनल report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।